हेलो फ्रेंड्स आज बनाएंगे बिल्कुल बाजार जैसा पाव भाजी बहुत ही टेस्टी और इजी तरीके साप इसे बना सकते हैं तो आएए देखते हैं इसकी रेसिपी तो सबसे पहले हमें बनानी है सबजी तो आपके पास जितनी भी सबजी है आप ले सकते हैं मैंने लिए थोड़े से फुल गोबी गाजर बीट बीट से बहुत ही अच्छा कलर आएगा सबजीओं में साथ में मैंने कटे वे आलू लिए है फ्रेश मटर है σिंपпली हमें सारे सबजीЙों को रफ्ली कट कर लेना है क्योंकि इन सभी को हमें डालना है cook कर में जिससे कि सारे सबजी अच्छे से गल जाये तो यहां पर मै spine i banana लेते हैं सारे सबजी को cooking कर में डालने के बाद इसे हम फुल flame में roast कर लेंगे कुछ मिनिट के लिए फिर इनमें हम साथी में डाल देते हैं नमक थोड़ा सा और पानी भी डाल देते हैं और सभी को अच्छे से मिला लेंगे फिर इनमें हम दो से तिन सीटी लगा लेंगे अब हमें भाजी में डालने के लिए तड़का की तयारी करनी है पाव भाजी में बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए एक वर इस प्रोसेस से ज़रूर बना के देखना तो हमें कड़ाई में डाल लिए थोड़ी सी तेल और यहां पर मैंने कुछ लहसन की कलिया लिया है इसे हम हलका सा कलर चेंज होने तक रोस्ट कर लेंगे और जब लहसन हलका सा कलर चेंज हो जाए तो हम डाल देंगे इनमें तीन से चार सुखी लाल मिर्च लाल मिर्च जब हलका सा फुल जाए फिर इसे हम निकाल लेंगे और ग्राइंट कर लेंगे तो देखे यहां पर हमारी सबजियां भी अच्छी तरह से पक चुकी है अगर आपके पास मैशर है तो उनकी हल्ब से सारी सबजियों को मैश कर लेंगे इस तरह से पाब भाजी इस ओल अब बटर अब तक में हमने बटर का यूज नहीं किया था तो अब हम कड़ाई में डालेंगे बटर बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है बटर डालने से भाजी में तो इस टेच पे हम बिलकुल लो फ्लेम में रखेंगे और डालेंगे खरा जीरा हल्दी पाउडर और कश्मीरी मिर्च कश्मीरी मिर्च डारेक्ट ओल या बटर में डालने से बहुत ही अच्छा कलर आता है इसे भी हल्का सा रोष्ट होने तक भूल लेंगे अब यहां पे हम डालेंगे कटीवी टमाटर और साथ में हम डाल देंगे पावभाजी मसाला तो पावभाजी मसाला हमने यहां पे 4 से 5 चम्मच डाला है अब सभी को अच्छे से mix करेंगे और थोड़ा सा पानी डालते विए इसे हम हलका सा oil separate होने तक इसे हम भूल लेंगे ये देखो oil separate हो चुके है अब इनमें हम डाल देंगे पकीवी सबजिया और मैशर से थोड़ा सा और मैश कर लेते हैं होटल में मार्केट में भाजी को जैसे तवे पे मैश करते हैं वस उसी तरह से अच्छे से मैश कर लेंगे और उपर से थोड़ा सा डाल देते हैं गरम मसाला पाउडर और इस तरह से क्रश करके हम डालेंगे कसूरी मेथी सभी को अच्छे से पकाना है थोड़ा सा बटर यहां पे और जाएगा भाजी की थिकनेस बहुत ज्यादा है अभी वी जेनरली भाजी थोड़ी सी पतली बनाये जाती है और इनमें तड़का लगाया जाता है मैंने अद्रक लहसन का पेस्ट यूज नहीं किया है भाजी में अगर आप चाहो तो स्टार्टिंग में अद्रक लहसन का भी पेस्ट यूज कर सकते हो तो ढग के इसे हम ओयल सेपरेट होने तक भूल लेंगे साथी में हमने जो तड़का लगाने के लिए लहसन और सूखी लाल मिट्श भूने थे तो इसे अब हम ग्राइंड कर लेंगे थोड़ी सी पानी डाल के फाइन पीस लेंगे तडका लगाने के लिए कड़ाई में डालेंगे बटर तुरनती इन में हम डालेंगे काश्मीरी मिर्ट से भाजी का कलर और वी ज़्यादा रिच हो जाएगा थोड़ी सी कसूरी मेथी और डाल देते हैं और आब यहां पर लस सारी धनिया और आप चाहे तो इनमें पनीर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं और लास्ट में भाजी को पतला करने के लिए डाल देते हैं पानी और बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसे हमें पका लेना है कुछ मिनिट और और लास्ट में डाल देते हैं धनिया पत्ता और यहां पे भ लेमन जूस भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा भाजी में टैंगी फ्लेवर आता है, तो आएए अब हम भाजी में खाई जाने वाले पाफ को बटर से तवे पे सेक लेंगे, बटर में जाएगा थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और धनिया पत्ता, बस हमें पाफ को इस त टीवी प्याज और लेमन के साथ सर्फ करें, भाजी में मैंने उपर से पनीर के क्यूब्स और थोड़े से बटर से सर्फ किया है, और आप इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ इंजोई करें, रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करन नोटिफिकेशन बेल जरूर हिट करना, बाई